तो फ्रेंड्स जिस तरह वीडियो में देख सकते हैं जी जी G1 garlic G1 garlic लगा हुआ है और नीचे से इसकी जो है वो थिकनेस इतनी है और ये आलमोस्ट तकरीबन एक मंथ के बाद एक मंथ के बाद जो है वो इसकी हार्वेस्ट होगा।
जी। हाँ, एक महीने बाद हार्वेस्ट होगा।
तो आज इंशाल्लाह इसकी जो डिटेल इंफॉर्मेशन आप लोगों से शेयर करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। तो फ्रेंड्स जिस तरह वीडियो में देख सकते हैं आज की जो वीडियो है वो है G1 garlic. जिस तरह वीडियो में देख सकते हैं इसके बारे में आप लोगों से जो है वो डिटेल इंफॉर्मेशन शेयर करेंगे, इसका क्या तरीकाकार है, कितनी क्वांटिटी लगती है। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले हमेशा की तरह आप लोगों से रिक्वेस्ट है चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करें। फ्रेंड्स में वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो इस सिलसिले में हमारे साथ हमेशा की तरह आ, हमारे अंकल अब्दुल हमीद साबरी साहब मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम अंकल जी, कैसे हैं आप?
वालेकुम अस्सलाम।
ठीक हैं।
अल्लाह का शुक्र है जी।
हमारे फ्रेंड्स से जिस तरह आपने ये G1 garlic की कुछ अपना क्वांटिटी लगाई हुई है, कौन सी किस्म है, क्या इसका तरीकाकार है, हमारे फ्रेंड से शेयर करें।
ये जी Narc G1 है इसका नाम। तो ये माशाल्लाह से पाकिस्तान में इस वक्त छाई हुई है और इसका जो सीड है दो हज़ार रुपये पर के जी, ये बिल्कुल इसका इस हालत में बिक रहा है।
सही है।
तो एडवांस बुकिंग भी लोग कर रहे हैं, लेकिन मैं इस बात पे यकीन नहीं रखता। मैं कहता हूँ कि थोड़े से काम शुरू, मैंने तीन किलो से शुरू किया था, नेक्स्ट ईयर मेरे पास काफ़ी हो जाएगा। दूसरी ये आप देख,
आपने तीन किलो तीन किलो लेके इसको लगाया है।
हाँ, फिर ये इतना हो गया, अब अगले साल ज़्यादा हो जाएगा।
फ्रेंड्स ये अब्दुल हमीद साबरी साहब जो है वो हमसे शेयर कर रहे हैं कि इन्होंने तीन किलो की क्वांटिटी ली थी और जैसा कि आप वीडियो में देख सकते हैं आलमोस्ट तकरीबन डेढ़ मन हो गया, ये
हाँ, तकरीबन डेढ़ माह निकल आएगा जी।
डेढ़ मन ये निकल आएगा। तो पहले जब आपने इसका सीड परचेज़ किया उसकी कितनी अपना प्राइस क्या थी और आजकल
नहीं, मुझे तो आ, मेरे एक दोस्त ने ना गिफ्ट किया था तीन किलो।
हम्म
अब मैं भी ये चाह रहा हूँ कि दोस्तों के लिए इसका रेट कम होना चाहिए। ये बहुत ज़्यादा रेट है, ये छः हज़ार रुपये किलो सूखे का पड़ेगा रेट, तो ये बहुत ज़्यादा रेट है।
यानी कि अभी जो मंथ चल रहा है वो है जी अप्रैल है, तो ये इसकी हार्वेस्टिंग सही है
हाँ जी, ये मई के आखिर में जाके पकेगा और हार्वेस्ट हम इसको करेंगे। ये बहुत टाइम टेकर क्रॉप है। इसमें यह है कि ये अक्टूबर के शुरू में हमने लगाया था, यकम अक्टूबर को, तो ये अब तक हाँ जी हार्वेस्ट होगा।
और ये मई के मंथ में जाके इसकी हार्वेस्टिंग होगी।
ये आठ महीने के तकरीबन फसल बन।
उसके बाद इसका तरीकाकार क्या है, हार्वेस्टिंग के बाद इसको ड्राई किया जाता है?
इसको इस इसको फिर संभालना पड़ता है, फिर इसको जो है ना स्टोर स्टोरेज इसकी जो है ना बहुत मुश्किल है,
सही है। अच्छा, आपके कहने का मकसद ये है कि जब इसको निकालेंगे उस टाइम तो ये गीला होगा, इसकी प्राइस कम होगी,
गीला होगा। उसकी टू थाउजेंड अब भी लोग बुकिंग जारी है, लेकिन मैं समझता हूँ ये जो ऊपर पत्ते हैं इनका किसी को हक नहीं पहुँचता कि इसका भी जो है ना वज़न के साथ तोल के दे।
सूखने के बाद इसका रेट बढ़ जाता है।
हाँ, सूखने के बाद इसका रेट होना चाहिए, क्योंकि ये सीड का हिस्सा नहीं है, ये जो पत्ते हैं ना सीड का हिस्सा नहीं है। मेरा कहना यह है कि इसको सूखने के बाद बेचना चाहिए, गीली हालत में इसको नहीं बेचना चाहिए। जुल्म है काश्तकार के लिए भी, और अखलाकी तौर पर और शरी तौर पर मैं इसको अच्छा नहीं समझता।
हम्म तो एक एकड़ में कितनी क्वांटिटी लगती है?
800 किलो लगता है एक एकड़ में ये,
अच्छा, यानी कि आठ केनाल में 800 किलो लगता है।
हाँ 800 किलो।
कितना उसका मतलब कितना खर्चा आ जाता है इसमें, इसका बीज का?
खर्चा तो आजकल के हिसाब से तो लाखों में आता है।
आप हमारे दोस्तों से कुछ इसका आइडिया तो शेयर करें ना, जो देखने वाला जो लगाना चाहता है, इंटरेस्टेड है।
देखें आप जो इंटरेस्टेड है वो मेरे तो ख्याल में इसमें 800 किलो के अगर उसको 4000 के रुपए के हिसाब से भी लगे तो आठ देख लें कितने किलो, 800 किलो के हिसाब ज़रूर दे लें।
हम्म तो इसके बाद मतलब ये इस्तेमाल हो रहा है खाने में या बस लोग लगाई जा रहे हैं?
नहीं बिल्कुल नहीं, ये खाने में बहुत अच्छा तो नहीं है, लेकिन सीड के तौर पे ये बिक रहा है तो ज़मींदारों को फ़ायदा हो रहा है।
अच्छा, तो एक एकड़ में आपने बताया कि भी इतने पैसे लगते हैं, तो कितना प्रॉफिट हो जाता है सारा इसमें?
जी जी,
एक और आपसे
लाखों में प्रॉफिट हो रहा है इस वक्त तो, जो सीड के लिहाज से बेच रहे हैं, लेकिन ये मार्केट मार्केटिंग के लिहाज से ये सही नहीं है। वहाँ लोग देसी को पसंद करते हैं।
मतलब इस्तेमाल जो खाने में तो वो देसी हो रहा है, लेकिन रेट तो इसका ज़्यादा है ना।
हाँ जी, रेट सीड के लिहाज से जब तक इसका सीड बिकेगा इसका रेट ज़्यादा रहेगा।
अच्छा, आपने पहले बताया कि इसको आपने काश्त किया है अक्टूबर में, ठीक है।
जी जी,
उसके बाद इसका कैसे इसकी लुक आफ्टर की जाती है, पानी लगाने का तरीका है ये वो?
मैं तो इसको ऑर्गेनिक तरीके से पिछले साल से कर रहा हूँ। देखें ये चूल्हे की राख है ना, ये मैंने इस पर डाली है, मैंने कोई खाद नहीं डाली, कोई स्प्रे नहीं डाली। अलबत्ता इस पर ना पहले मल्चिंग थी, वो हमें किसी वजह से उतारनी पड़ी। हम मल्चिंग करते हैं और इसको ऑर्गेनिक तरीके से उगाते हैं। हम कोई खाद, कोई स्प्रे और कोई गोडी नहीं की इसकी हमने।
सही है,
हम इसको ऑर्गेनिक तरीके से उगाते हैं और मल्चिंग करते हैं। अभी मैंने मल्चिंग ये देखें, इसकी मल्चिंग जो है ना मैंने उतारी है अभी।
ठीक है।
तो हम तो इसको ऑर्गेनिक तरीके से उगाते हैं।
यानी कि आपका इन शॉर्ट कहने का मकसद ये है कि ये लगाना चाहिए, इसमें काफ़ी अच्छा खासा प्रॉफिट है।
फ़िलहाल जब तक इसका सीड बिकेगा तो ये प्रॉफिटेबल है, जब मार्केट में आएगा तो पिट जाएगा इंशाल्लाह।
तो ये आखिर में आप ये बता सकते हैं कि एक एकड़ में कितना प्रॉफिट हो जाता है सारी चीज़ें निकाल
चालीस चालीस लाख रुपए प्रॉफिट ले रहे हैं लोग।
एक एकड़ से?
हाँ जी,
तो फ्रेंड्स ये थे अब्दुल हमीद साबरी साहब, जो कि G1 lesson के बारे में आप लोगों से इंफॉर्मेशन शेयर कर रहे थे। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी है तो हमेशा की तरह आप लोगों से रिक्वेस्ट है, चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करें। फ्रेंड्स मैं नेक्स्ट वीडियो के लिए आपसे इजाज़त चाहता हूँ। अल्लाह हाफिज़।
हाँ थोड़ी देर।